Good evening friends. सो आज हम फिर से करंट अफेयर का एक टॉपिक लेके आए हैं जो कि environment के रिलेटेड है। सो, इस टॉपिक में हम क्या पढ़ेंगे? prosopis chilensis, ये एक जो कि इन्वेजिव प्लांट है, ये अभी न्यूज़ में है। क्यों न्यूज़ में है और कहाँ पर है ये हम देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो इन्वेजिव प्लांट है prosopis chilensis, ये बगल में मैंने एक पिक्चर देखो बनाया हूँ, ये ऐसे दिखता है, ठीक है। Then ये ड्रॉट रेसिस्टेंट प्लांट है। ड्रॉट रेसिस्टेंट मीन्स जहाँ पर सूखा होता है, ड्राइड, जैसे वेस्टर्न राजस्थान, एरिड रीजन या सेमी एरिड रीजन जो होता है ना, वहाँ पर ये प्रॉपरली ग्रो होता है, इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, तो ये ड्रॉट रेसिस्टेंट प्लांट है। Then अब ये न्यूज़ में क्यों है? ओके, आप ये देख लीजिए, native to native to South America. South America means Argentina, Bolivia, Peru, Chile, ये इन चार जो साउथ अमेरिका है उनमें जो चार कंट्री है, अर्जेंटीना, बोलीविया, पेरू, चिली, ये वहाँ पर पाया जाता है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? So it is threatening to native vegetation in Gulf of Mannar, जो कि तमिलनाडु में है। अब पहले मैं आपको लोकेशन बता देता हूँ। ये देखिए, ये तमिलनाडु है और इसके एकदम सदर्न टिप पे है यहाँ पर गल्फ ऑफ मन्नार। ये एक बायोस्फीयर रिजर्व है जो कि तमिलनाडु में है। इसमें जो वेजिटेशन है, आसपास के वेजिटेशन है, उसको ये जो प्लांट है ना prosopis chilensis, ये उसको ख़त्म कर रहा है, हटा रहा है, इसके लिए न्यूज़ में आया है। और ये जो गल्फ ऑफ मन्नार है ये इंडिया का बायोस्फीयर रिजर्व है, लेकिन first biosphere biosphere reserve marine के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। अगर नॉर्मल देखा जाए तो इंडिया का पहला बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? यह है नीलगिरी, जो कि तीन स्टेट के बीच में है, कर्नाटका, केरला एंड तमिलनाडु, ठीक है। गल्फ ऑफ मन्नार तो फर्स्ट में नहीं है, लेकिन अगर पूछा जाए कि first marine biosphere reserve, India का पहला मरीन बायोस्फीयर रिजर्व, तब आ जाएगा गल्फ ऑफ मन्नार। ओके, तो यहीं पर जो वेजिटेशन है इस बायोस्फीयर रिजर्व में, वहाँ के वेजिटेशन को ये जो प्रोसोपिस जुलेफेरा है, सॉरी प्रोसोपिस prosopis chilensis, ये वहाँ के वेजिटेशन को ख़त्म कर रहा है धीरे धीरे, इसलिए ये न्यूज़ में है। तो गल्फ ऑफ मन्नार और किसके लिए फेमस है? तो ये important habitat for coastal birds migrating from Arctic circle. जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री से तीसरे कंट्री से जो बर्ड्स माइग्रेट करते हैं ना, उनके लिए ये इंपॉर्टेंट हैबिटेट है। अब आर्टिक सर्कल कहाँ पे है? तो ये हमारा अर्थ है, ये ऊपर आर्टिक और ये यहाँ पर एंटार्क्टिक। जो आर्टिक है वो वाटर बॉडी है, जो एंटार्क्टिक है वो एक लैंड मास है। ओके, सो ये इतना था न्यूज़ में। Thank you.